Welcome friends to PO Guide Tips and Tricks. आज हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे कैसे हम finacle में जब भी लॉगिन करते हैं कभी-कभी ऐसे एरर आता है कि Retry Menu Option, कोई मेनू यहाँ पे फेच नहीं होता एंड कोई भी मेनू हम यहाँ पे finacle में लॉगिन करने के बाद एक्सेस नहीं कर सकते। ऐसे एरर आता है Retry Menu Option, unable to get menu properties, ऐसे एरर आते हैं। तो इस प्रॉब्लम को हम कैसे सॉल्व करें वो हम डिस्कस करेंगे इस वीडियो में। तो वीडियो को एंड तक देखिए। अगर आपको ये वीडियो पसंद है एंड हेल्पफुल लगे तो वीडियो को लाइक कीजिए। कोई क्वारी है तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं एंड वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए एंड ऑल्सो सब्सक्राइब कीजिए चैनल को। तो देखिए हम finacle में लॉगिन कर लिया है, लेकिन यहाँ पे मेनू फेच नहीं हो रहा है। जो लेफ़्ट साइड में जो मेनू फेच होता है वो मेनू फेच नहीं हो रहा है। हम बार बार ट्राई कर रहा है लेकिन सेम एरर आ रहा है। तो ये क्यों होता है? देखिए यहाँ पे एरर आ रहा है कि मेनू फेच नहीं हो रहा है, Retry Menu Option ऐसे करके एरर आता है एंड कोई भी मेनू हम यहाँ पे एक्सेस नहीं कर सकते। तो इसको हम सॉल्व करेंगे, कैसे सॉल्व करेंगे तो वो हम इस वीडियो में देखेंगे। तो ये क्यों होता है? ये होता है क्योंकि हम जो डोमेन में काम कर रहे हैं indiapost G O V dot G O V dot I N पे, वो इसके लिए एक कॉम्पिटेबिलिटी व्यूज, कॉम्पिटेबिलिटी सेटिंग्स चाहिए इंटरनेट एक्सप्लोरर को, क्योंकि ये हम प्राइवेटली काम कर रहे हैं, इस पे सिक्योर, इतना सिक्योर है क्योंकि हमें ऐसे कोई भी सेटिंग्स का ज़रूरत है जाते हमारा जो इन्फॉर्मेशन है वो लीक नहीं होता है। तो इसलिए हमें जो करना पड़ेगा इस प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए इंटरनेट एक्सप्लोरर पे जाके टूल्स ऑप्शन पे जाके यहाँ पे देखिए हमारा जो डोमेन नेम है उसको यहाँ पे ऐड करना पड़ेगा। अगर आपका डोमेन नेम यहाँ पे ऐड नहीं है तो ऐसे आपको एरर फेस होंगे, क्योंकि Retry Menu Option ऐसे एरर आ रहा आएँगे। तो हम यहाँ पे हमारा जो डोमेन नेम है indiapost dot D G O V dot I N, उस यूआरएल को हम यहाँ पे ऐड कर देंगे, जो डोमेन नेम है यहाँ पे ऐड कर देंगे, फिर हम ट्राई करेंगे। यहाँ पे जब भी आप ऐसे एरर फेस कर रहे हैं तो टूल्स ऑप्शन पे जाके आप कॉम्पिटेबिलिटी व्यू सेटिंग्स पे जाना है, यहाँ पे हमारा जो डोमेन नेम है उसको ऐड करना है। फिर इस जो विंडो यहाँ पे ओपन है इसको हम क्लोज कर देंगे तो finacle से ऑटोमेटिकली हम लॉगिन पेज पे आ जाएँगे एंड यहाँ पे हम फिर से लॉगिन करके देखेंगे जो ए ऑप्शन जो मेनू फेच नहीं हो रहा है इसका सॉल्यूशन हुआ या नहीं। तो हम फिर से लॉगिन करेंगे हमारा डोमेन ऐड करने के बाद। देखिए यहाँ पे डोमेन ऐड है, हम ऐड किए ऑलरेडी। तो इसको क्लोज करके हम फिनकोड सोल्यूशन में लॉगिन करेंगे तो देखिए जो प्रॉब्लम हम फेस कर रहे थे, मेनू फेच नहीं हो रहा था, तो वो जो प्रॉब्लम था वो देखिए यहाँ पे ओवरकम हम कर लिया है। तो ऐसे करके अगर आप Retry menu option का एरर फेस कर रहा है तो आप इंटरनेट एक्सप्लोरर का टूल्स ऑप्शन पे जाके कॉम्पिटेबिलिटी व्यू सेटिंग्स पे जाके हमारा जो डोमेन नेम है उसको आप अगर यहाँ पे ऐड कर देंगे तो आप जो प्रॉब्लम फेस कर रहे थे Retry Menu Option, इस प्रॉब्लम को हम सॉल्व कर सकते हैं एंड इजीली हम finacle में इंटरनेट एक्सप्लोरर से काम कर सकते हैं। एंड <clears throat> अगर आप माइक्रोसॉफ्ट एज पे काम कर रहे हैं, वहाँ पे कॉम्पिटेबिलिटी सेटिंग्स का कोई ऑप्शन नहीं है, तो आप वहाँ पे आपका जो पॉपअप ब्लॉकर है, पॉपअप ब्लॉकर को यहाँ पे ऑफ करके आप माइक्रोसॉफ्ट एज में भी इस इशू का सॉल्यूशन कर सकते हैं। Thank you friends for watching. अगर आपको वीडियो पसंद है तो लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए, शेयर कीजिए और ऑल्सो सब्सक्राइब कीजिए चैनल को।